हम जीवित पोत्री कवरत की भगतों कथा सुनाती है पावन कथा सुनाती है जितिया वरत की नाम से भी जिसे लोग बुलाती है हम कथा सुनाती है हम जीवित पोत्री कवरत की भगतों कथा सुनाती है पावन कथा सुनाती है जितिया वरत की नाम से भी जिसे लोग बुलाती है हम कथा सुनाती है जो जितिया वरत करती है संतान सुखी रहती है जो जितिया वरत करती है संतान सुखी रहती है अश्विन मासे के क्रिष्न पाक्ष की यश्ट में जब आए करती है सो भाग्यवती इस वरत को मैं हिलाए सुख संतान में इस वरत की करने से आता है देर घायु का वर बेटी बेटों को मिलता है रहे सुखी संतान हमारी चाहती सब माताए जितिया वरत की परंपरा वो इसी लिए तो निवाए शद्धा भाव से महिलाए जो इसे निभाती है ना संतान की राहों में कभी मुश्किल आती है अपनी मंजिल को आसानी से पा जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जितिया वरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जो जितिया वरत करती है संतान सुखी रहती है जो जितिया वरत करती है संतान सुखी रहती है इस वरत में तुझे मुत वाहन की पूजा की जाए कोण है जी मुत वाहन भगतों अब तुने बतलाएं जी मुत वाहन तो गंधर वो का था राज कुमार अपने पिता का जो करता था बड़ा दरसत का इनके पिता व्रेधा वस्था में जैसे ही आए देकर इनको सिंहासन वो तो तब करना चाहे राज पाट लो इसको अब पुत्र समभा लो तो और करने के लिए तपस्यावन को जाते हैं जिम्वत वाहन बना के राजावन में आती हैं आवन कथा सुनाते हैं जितियावरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जितियावरत करती है संतान सुखी रहती हैं किन्तू राजपाट में उनका मन है नहीं लगा क्योंकि तब करने को वन में चले गए हैं पिता सोच नहीं वन जाकर चहीं पिता की सेवा करना मात पिता की सेवा विन जीवन बेकार है वरना अपने पिता की सेवा करने वन में गए हैं मलय वती नामक कन्या से उनका हुआ विवा पति पतिनी दोनों ही लगे हैं उनकी सेवा करने सुख पूरबक दोनों की भी दिन है लगे गुजरने जिमूत वाहन फिर एक दिन वन घूमन जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है दूर दूर तक घन जंगल है देता उनहीं दिखाई एक व्रेधा के रोने की उनहीं दे आवाज सुनाई सुनकर के आवाज वहां गले जिमुत वाहन उस व्रेधा से रोने का है लगे पूछने कारण कहने लगी हूँ नागवन्ष के व्रेधा में नागिन बदलाती हूँ तुम्हे परदे सी रोने का कारण गरुन वन्ष और नागवन्ष के बड़ी सत्ता है गरुन वन्ष तो शिकार हमारा रोज ही करता है नागवन्ष को शायद गरुन मिटाना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं जितियावरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जितियावरत करती है संतान सुखी रहती है जितियावरत करती है संतान सुखी रहती है पर एक दिन समझोता हमारा उनसे हो जाता है एक नाग की लेने बली पर रोज घरुन आता है हुआ है संझोता वो सारी नागों को ना खाएं बदले में हम एक नाग की बरबली रोज चड़ाएं रोती हूं मैं इसलिए मेरा पुत्र हेक लाता आज गरुन की बली में नंबर आया है उसका इक लोता है पुत्र मेरा जिसे आज गरुन खाएगा इसके साथे ही बन्श मेरा तो खत्म हो जाएगा यही सोच कर मेरे आखों में आसु आती है पावन कथा सुनाती है जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराती है हम कथा सुनाती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जिमोत वाहन ने उस विधा को यकी दिल वाया आपके पुत्र को ही बचाने शायद मैं आया जिमोत वाहन ने उस के फिर व्रान बचाने के खानी कपड़ा लाल लपेतत थे जिस नाग के बली चड़ानी जिमोत वाहन ने अपने ओपर कपड़ा है लपेता जिमोत वाहन खुद वधशिला पढ़ा कर है लेता एक गरुन फिर अपनी शिकार को लेने आया है अपनी पंजों बेच गरुन ने उसे दबाया है रुज गरुन जैसी नागों को ले कर जाती है पावन कथा सुनाते है जितियावरत की नाम से भी जिस लोग बुराती है हम कथा सुनाती है जो जितियावरत करती है संतान सुखी रहती है जो जितियावरत करती है संतान सुखी रहती है एक शिला पर आकर की फिर गरुन है बैठ गया सोच रहा की आज शिकारत चुप है बड़ा रहा वरना नाग तो मौत की डर से करते थे विला सोच रहा की आज शिकारत बड़ा ही है चुपचार जैसे गरुन ने खाने के लिए कपड़ा नाल हटाया जी मुत वाहन को आज है नाग की जगह पे पाया लगा पूछनी गरुन कौन तुम गार कैसे आए जी मुत वाहन ने सारा किसा दिया बत लाए बोला की हम अपनी बली खुद दीना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है देख के साहस जी मुत वाहन का खुश गरुन हुआ जी मुत वाहन को फिर गरुन जीवन दान देया बोल गरुन के जैसा साहस तुमने दिखलाया जी मुत वाहन ना आज तक कोई ऐसा कर पाया नागवन्ष की रक्षा उनके साहस से ही हुई जी मुत वाहन की पूजा भी तब से शुरू हुई अश्विन मासिक के क्रिष्न पक्ष की अश्ट निजब आए पुत्र की रक्षा है तो ये व्रत करती महिलाए भूले नाथ गौरा मा को ये स्वयम बताती है पाहन कथा सुनाती है जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराती है हम कथा सुनाती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जीवित पूत्री कवरत की भग तो एक है और कथा कंचन बटी नगर एक नर्म दन दे के तट पर था मलाई के तू नामत राजा की थी राजधानी उसी नगर में थी बालु हटा नाम की मरभूमी मरभूमी के बीच में है एक विक्ष बड़ा ही विशान एक चील ने अपना घोसना जहा लिया है डार एक सियारिन भी उस विक्ष के नीचे आती है मेत्र तचील सियारिन दोनों में हो जाती है मिलकर करें शिकार जो भी जंगल में पाती है पावन कथा सुनाती है जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग मुराती है हम कथा सुनाती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जीवित पूत्री का वरत एक दिन फिर है जब आया चील सी यारिन दोनों ने ही वरत करना चाहा क्योंकि कुछ महिलाओं को ये करते वरत देखा चील सी यारिन दोनों ने भी तब मन में सोचा जी मुत्वाहन के पूजा करने का संकल्ब लिया शधा भाव से चीलने तो है पूरा वरत किया किन्तो सी यारिन वरत को पूरा ना कर पाती है चील से चूरी चूरी जाकर की वो खाती है हुई सी यारिन को बच्चे वो सब मर जाती है आवन कथा सुनाती है जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराती है हम कथा सुनाती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है चील सी यारिन दोनों का जब अगला हुआ जनम भासकर नाम की ब्राम्हन की वो आई पूत्री बन्दी चील तो बड़ी बेहन है और सी यारिन है छोटी शीलावती है नाम बड़ी का और छोटी का पुरावती शीलावती का व्याह हुआ है वो धिसेन की सा मलाई की तो ते थाम है कपुरावती का हाथ मलाई की तो है बने उसी समय कंचन वटी के राजा विवाह कपुरावती है उस राजा से हो जाता हसी खुशी से दिन फिर यूही गुजरते जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं जितियावती की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जो जितियावती करती है संतान सुखी रहती है जो जितियावती करती है संतान सुखी रहती है बड़ी बहन शीलावती को तो पूत्र साथ हो जाते किन तो पूत्र कपूरावती के नहीं है जी पाते शीलावती के पूत्र तो धीरे धीरे बड़े हुए और कपूरावती के बच्चे कुछ दिन ही है जी क्योंकि कपूरावती तो उस नगरी की रानी है निह संताने हो बड़ी बहन भी मन में ठारी है अपनी बहन के सातों पुत्रों को है बुलवाया कहकर के राजा से उनका शीष हिकटवाया सातों कुत्र निर्दोश थे लेकिन मारे जाती है पावन कथा सुनाते है जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते है हम कथा सुनाते है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है कपुरावती ने सातों सरेक टोकरी में रखवाये अपनी बड़ी बेहन के घर में धक करके भिजवाये जिमूत वाहन फिर इतना है जाने के चले ही आए सातों हुई पूत्रों के शीष भी धड़ से दिये लगाए धड़ से जोड की शीष है उन पे अमरत छिड़क दिया शीलावती के सातों पूत्र ही हो गए है जिन्दा रखी थी जो सरेक टोकरी में वो फूल बनाए है शीलावती ने सोचा बहनने भिजवाये है क्योंकि पूत्रत कुशलता पूर्वक घर में आती है पावन कथा सुनाते है जितियावती की नाम से भी जिसे लोग मुराती है हम कथा सुनाते है जो जितियावती करती है संतान सुखी रहती है जो जितियावती करती है संतान सुखी रहती है अपनी दहनी के घर में का पूरावती जो आती है जिन्दा देख के पुत्रों को दो वो चक्राती है अपनी भूल पि हुआ है उसको बड़ा ही पच्चतावा शिलावतीन पिछला जनम है उसको याद दे लाया जानक पूरावतीन तो वो बड़ी ही पच्चताई लगा है ऐसा सदमा के उस मित्यों ही आई उसी विक्ष के नीचे को पूरावती को है लाई चेल सी यारिन रहते थी वहिंदियाह दफनाई रानी की मित्यों पे राजा शोक मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जितियावती की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जो जितियावती करती है संतान सुखी रहती है जो जितियावती करती है संतान सुखी रहती है जीवित पूत्री कवरती की भगतों और कई हैं कथाएं महभारत के समय का किसाब हम तुम्हें बताई अश्वथा माने द्रोपदी फूत्र कवरध जोकिया हरजन ने क्रोधित होकर उसे बंदी बना लेया अभिमन्यों की पत्नी भी तब तो थी गर्भवती अश्वथा माने वध कर दिया उस वचे का भी श्री कृष्णा ने अपनी शक्ती से जिन्दा उसे किया जीवित पूत्री का नाम उन्हों ने उस बालक को दिया जीवित पूत्री का व्रत इस तब से ही बत लाते हैं आवन कथा सुनाते हैं जितिया व्रत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाती है जो जिती आवरत करती है संतान सुखी रहती है जो जितिया व्रत करती है संतान सुखी रहती है सुहागिन महिला जीवित पोत्रे कवरत को करती है फिर उनकी संतान नहीं कभी दुखडे भरती है कृपा करती है संतान पर खुद जी मुतवाहन जीवित पोत्रे कवरत करने का यही तो है कारण जोती दिवारी ने जीवित पोत्रे कवरत की गाथा गाई हनस राजरिल हन जी को तो पसंद बड़ी आई गाथा लिखने के लिए बतलाया है विलसन ने होजी उनकी कहने से है बैठ गया लिखने सुनो टिक चैनल पे जिसे कुल दीप चलाते है पावन कथा सुनाते हैं जिति आवरत की नाम से भी जिसे लोग बुराते हैं हम कथा सुनाते हैं जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है जो जिति आवरत करती है संतान सुखी रहती है